पूआ आई नमसकार भाईयो तो स्वागस है आपका आपके ही चेनल में और आज हम बात करने वाले हैं इंडिया वर शिरीलंका के बीच में जो दूसरा ओडियाई मुकाबला खेला जाने वाला है उसकी और भाईओ इस मेंच में क्या होने वाला है सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है और भाईओ तो मज़ा आया 1st ODI में मज़ा आया कमेंट करके बताना आया के नहीं आया तो भाईओ पिछले मेंच में मचाई धूम सब को जिताई grand league बोल के जिताई grand league पेले ही बोल दिया था इस match में grand league जिताने वाला हूँ जीतने वाला हूँ open team से आपको grand league जितागे दी मैंने live में जो team देगे गया था उस team में एक player change करके मेरे सारे बंदे grand league जीत गए तो अभी मैं आपको open करके दिखाता हूँ पिछले match का result लेकिन उससे पेले आपको आज के match की pitch report बता देता हूँ फिर उसके बाद में मैं आपको last match का result दिखा देता हूँ फिर उसके बाद में मैं आपको आज के match की team बना के बता देता हूँ ठीक है भाईयो तो सबसे पेले क्या आज के मेच की पिछ रिपोट क्या रहने वाली है आज के मेच की पिछ रिपोट उसके उपर बात करने वाले है तो भाईयो कोलमबो आपके भाई के ग्राउंड में मुगावला खेला जाने वाला है भाईयो हाँ भाईयो आपके भाई काई ground समझो क्योंकि यहाँ पे जब भी मेच होता है किसी भी टीम का मेच होता है आपका भाई डारे ग्रेंड लिक जीता जीताता है क्या होता है इस pitch पे आपके भाई से अच्छा यहाँ पे prediction कोई कर ही नहीं सकता पूरे world में पूरे world में कोलमबो की जो pitch है वो आपके भाई से बढ़िया कोई explain कर ही नहीं सकता तो चलो बता देता हूँ कि आज के मेच में क्या pitch रिपोर्ट रहने वाली है भाईयो यह तो मैंने आपको बता दिया कि कोलमबो के ground में मेच खिला जाएगा और कोलमबो की pitch पे होता क्या है चलो बता देता हूँ भाईयो betting friendly wicket है बल्ले बाजो को wicket suit करता है पेले betting करने वाली team हमेशा मेच विन करती है चाहे वो कोई सी भी team हो चाहे वो कच्ची team क्यों ना हो पेले betting जो करता है मेच विन करता है ठीक है और इस्पिनर्स का wicket रेता है इस्पिनर्स को wicket suit करता है समझ फास्ट गिनबाज भी wicket लेते हैं लेकिन गिने चुने लेते हैं वो मैं आपको बता दूँगा कि हाँ ये फास्ट गिनबाज विकिट लेगा जिसे कि पिछले मेच में आपको पता दिये था कि आर्शीदीफ सिंग विकिट लेगा तो आर्शीदीफ सिंग ही ट्रिम टीम में आया था आज के मेच में भी आपको एक से दो फास्ट द गेशंच लेना होंगे इनके अलाभा आपको बल्ल Debats कितने लेना है औल रौंडर्स कितने लेना है spinners कितने लेना है वो मैं आपको team बनाते हैं बता दूँगा बाकि अभी आप अच्छे से pitch report समझो भाईयो इस pitch पे आज फिर से spinners का बोल बाला रेने वाला है अब बोलो कि क्यों रेने वाला है क्योंकि मुकाबला जो है दिन में खेला जाने वाला है दाई वजे मेच स्टार्ट होगा अब दाई वजे मेच स्टार्ट होने से spinners का क्या तालुकात है spinners क्यों चलते हैं दाई वजे मेच स्टार्ट होने से चल वो मैं आपको बना देता हूँ भाईयो इसली spinner चलते हैं क्योंकि धाई वज़े धूप निकलती है धूप का मोसम रिता है सूरज तपता है पिछ हो जाती है ड्राए ठीक है और ड्राए सरपेज पे फिर क्या है कि स्पिनर्स को बहुत ज्यादा टन मिलने लगता है जिसको फिर बल्ले वाजों को खेलने में दिक्कत आती है जिस वज़ा से स्पिनर्स के खाते में विकेट आ जाते हैं तो भाईयो आज के मेच में आपको इस वज़ा से धूप की वज़ा से पिछ की वज़ा से स्पिनर्स का मेच दिखाई देने वाला है ठीक है भाईयो बाकी जो टीम पेले बेटिंग करेगी वो ये मेच लगभग कंफर्मे की जीतने वाली है चाहे वो शिरी लंका क्यों ना हो तो भाई आज के मुकाबले में जो टीम पेले बेटिंग करेगी फेबरेट रहने वाली है चाहे वो शिरी लंका क्यों ना हो ठीक है श्रिलंका देखा ना पिछले मेच में एक रन्नी मनने दिया जबकि 15-16 बोले बची वी थी और इंडिया के हाथ में दो विकिट थे फिर भी ले लिए न असलंका ने क्यों बोल जब यहां टपा खाके यहां जाएगी तो बल्लेवाच करेगा क्या वो यहां टपा सोचके यहा बेट गुमाएगा ना कि यहां ठीक है तो इस वज़ा से शिरी लंका जीत समझोगी जीता शिरी लंका हारा नहीं है है न क्योंकि एक रन दो विकिट एक रन बनना चीए था क्यों जीता क्योंकि स्पिनर्स का मेच था असलंका बोलिंग कर रहा था किलियर बोला था असलंका बोलिंग से इंपोर्टेंट रहेगा और कितने तीन विकेट लेके गया दुरिंत विलालगे का बोला था हसरंगा का बोला था अक्षर पटिल पोशिंग्टन सुंदर कुलदी पिया दो आप मुझे बता दो कि भाई हाँ ये स्पिनर ने विकेट नहीं लिया जिसका आपने ब अंध्यों अन्युक्त आपि बताचुका हो हमको अपको इस पिनर का फिनर रेने वाला है धूप में मेंच खिला जाने वाला है फास्ट इनिंग पूरी धूप में होगी जिस वजा सेस्जंद् al objective से knife स्थोड़से की रहेंगे लेकिन हाँ एक से दो फास्ट गेंवाद जो विकेट लेंगे बता दूँगा टीम कॉंबिनेशन कैसा बनाना है चलो पिछ रिपोर्ट खताओं खताम बात करते हैं अब आज के मेच की टीम के उपर लेकिन हाँ लास्ट मेच का रिजल्ट दिखाता हूं मैं बोलूगा तबियत मस्त हो जाएगी आपकी लास्ट मेच का रिजल्ट देखके और जिस बंदे ने विडियो देखी है लास्ट मेच की वो बंदा ग्रेंड लिक जीता है तो अगर आप इस चेनल पे नए आए हो तो बाई एक बार लास्ट मेच की विडियो देख लेना समझ जाओगे किस चेनल में आए हो पूरे वर्ल्ड कप में बेक टू बेक सारे मेचों में ग्रेंडिक जिता के दी पूरे आईपिल में जिता के दी ओडिया वर्ल्ड कप में जिता के दी तो यह चेनल एसा है कि यहाँ पर भाईयो आपको हमेशा सटिक प्रेडिक्शन मिलेगा सो में से दो मेचे से जाएंगे वो भी मेरे बेड़ लक्स से या फिर कुछ अन्प्रेडिक्टिबल हो पानी वानी आ जाए तो खराब हो सकते नहीं तो आपका भाई जो बोलता है वो पत्थर की लकिर होती है मिठती नहीं है मतलब जो बोल दिया वो हो गया ठीक है पूरे वोल्ड कब में जो Gary अब बना के बताते हूं तो open करता हूं टेलीग्राम चेनल अपना टेलिग्राम चेनल पे मैंने रिजल्ट पोस्ट करके रखा है देख सकते हूँ पाँच रेंग तीन रेंग और यह देखो माई 11 सरकल पे टाटा एस्यूवी प्लस 21 लाग और पही आपके भाई का यह बंदा जीता है ठीक है वकायदा उनने ठेंक्यू भाई भी बोला है और चलवा अब मैं आपको एक काम करना भाई हूँ टेलिग्राम चेनल याज से जोइन कर ले ना टेलिग्राम की टीम दिखाता हूँ आपको यह देखो मैंने ओपन टीम दीती कहा गई हो यह देख सकते हो दो बच के 17 मिनिट पे यह मैंने आपको ओपन टीम दीती देख सकते हो विलाल गे अकिला धननजे कुल्दी प्यादव अर्शिदिप सिंग हस रंगा वोशिंग्ट अक्षर पटेल पतम निसंका चरित सलंका यह दक्की विकिट की पर भी परफेक्ट तो यह टीम दीती आपके भाई ने स्मोल लिख की और दो टीमें दीती मैंने ग्रेंड लिख की ग्रेंड लिख की टीम सेगेंड चैनल पे देता हूँ यह मेरा सेगेंड चैनल है और इस प एक टीम में तो मैंने हसरंगा और दुनित विलालगी को आपको सी वी सी बना के दिया था और यह जो ग्रेंडिक की टीम है देखो इसमें शिवम दूबे चरित असलंग का विरायट कोली की जगा पे इस टीम में अगर रोही श्यर्मा होता और मेरे बंदों न वही काम करके ग्रेंडिक जीते हैं बस एक प्लियर चेंज करके चलो आओ अब मैं आपको ले चलता हूँ ड्रिम लेंट पर वागी टेलिग्राम चनल याज से जूइन कर लेना इसी वीडियो के कमेंट बोक्स में लिंक है अब मैं आपको ड्रिम लेंट पर यहाँ पर जाओ और यह 10 करोड का कॉंटेस्ट है यह भाई जो फर्स्ट रेंग पर है वो मेरे ही बंदे हैं एक करोडर पर उनने विन किया है उनकी ड्रिम लेंट ने हटा दी बाकी आप थर्ड रेंग पर देख सकते हो जिनने पांच लाग रुपे जीता है उनकी ड्रिम पी आप देख सकते हो को नहीं है आपके सामने बेठा है आपका भाई चलो एक ड्रिम पी आपको दिखा दी और देखोगे क्या चलो और यहाँ पर नहीं दिख रही है दस करोड का दूसरा वाला ग्रेंट का कॉंटेस्ट ओपन करते हैं यहाँ पर भी जो फर्स्ट रेंग पर और सेकेंड रेंग पर मिंबर है वो आपके भाई के अMomर है उनकी डिपी ड्रिम ल्हन ने हटा दिये चलो यह देखो पाँछवी रेंग पर आपके भाई की ड्य ठीके अब बोलो कि भाई आप आपकी DP केसे भाईयो जो वीडियो देखते हैं वो DP लगाते हैं यह देखो सातवी रेंग पे भी आपके भाई की DP ठीके भाई आप dreamlearn कोव के देख ले ना winner और देखो, ये देखो, ये एक करोड़ वाले में भी साथ भी रेंग पे आपके भाई की डीपी, ठीके, और दिखा देता हूँ, चलो, देखते डाओ, ये देखो, नभी रेंग पे भी आपके भाई की डीपी, तो भाईयों, सभी भाईयों को आपके भाईयों आपके भाईय में ग्रेंड लिक जिता दी एसा प्रेडिक्शन देता है आपका भाई कि जो वीडियो देखता है वो ग्रेंड लिक जीत जाता है तो भाईयो देखो इसलिए बोलता हूँ कि आपका भाई अगर किसी मेच का बोल दे कि इसमें ग्रेंड लिक जिता हूँगा तो समझ लिया करो कि हाँ जिताएगा भाई मतलब जिताएगा बोल दिया भाई ने मतलब जिताएगा थीक है तो अब मैं आपको आज के match की prediction बता देता हूँ आज के match में कुंछ से चलने वाले हैं लाष्ठ मेचो की बाते खतम करते हुगे तो आज का match सोरी आजंद मेच कल है वीडियो में आज पोस्ट कर रहा हूं छलो तो भाय ओ अभी मेने टीम भी नहीं वनाई है आपके सामने टीम बनाऊंगा और बताऊंगा कि होने वाला क्या है तो चलो बात करेंगे सबसे बिले विकेट कीपर्स की तो भाई यो दो विकेट कीपर्स आपको आज के मेच में खेलते हुए दिखाई देने वाले हैं लोकेश राहुल और कुसल मेंडिस ये दो विकेट कीपर अपनी अपने टीम से विकेट कीपरिंग भी करेंगे और एक विकेट कीपर इंडिया का जो है वो पाँचवे नंबर पे खेलेगा और जो शिरी लंका का विकेट कीपर कुसल मेंडिस वो आपको वन डाउन खेलता हुआ दिखाई देगा लेकिन हाँ हो सकता है कि कुसल मेंडिस आज के मेंच में ओपनिंग भी करे क्योंकि अभिश्का फर्नेंडो जो हो सकता आज के मेंच में उसको रेष्ट दे दिया जाए तो फिर क्या है कि कुसल मेंडिस हो सकता फिर ओपनिंग करे लेकिन अगर कुसल मेंडिस वन डाउन खेलता है अभिश्का फर्नेंडो खेलता है तो फिर क्या होने वाला है, चलो मैं यही मानता हूँ कि अभिष्का फेडेंडो को एक और मोका मिल रहा है, कुसल मेंडिस जो है बंडाउन खेल रहा है, तो सीधे-सीधे आपको एक डिसीजन लेना होगा, अब बोलोगे, भाई, कि लेना किसको है, कुसल मेंडिस को है, या फ दोनों लेना है या फिर एक लेना है भाई हो किलियर कर देता हूं एक विगेट कीपर लेना है आपको अब बोलोगे कौन सा विगेट कीपर लेना है कब लेना है भाई हो जो टीम बोलिंग करे उसका विगेट कीपर लेलो अगर इंडिया बोलिंग करती है तो राहूल को लेलो शिर्लंका बोलिंग करती है तो कुसल मेंडिस को ले लो अब बोलोगे भाई ऐसा क्यूँ बस आपका भाई बोल दे बस इसको आप काम को कर लो आपका काम हो जाएगा भाई ठीक है पूरी तयारी करके आता हूँ अगर इतना डीटेल में बता हूँ तो वीडियो दो गंटे की हो जाएगी बस आप समझ लो कि आपका भाई बोल रहा है तो उसके पीछे कुछ वजा है जो टीम बोलिंग करे उसका विकेट कीपर ले लेना अगर इंडिया बोलिंग करती है तो राहूल को ले लेना नहीं तो सीधे सीधे कुसल मेंडिस को ले लेना ठीक है लेकिन अगर कुसल मेंडिस ओपनिंग करता है तो भाई यो उस condition में श्री लंका अगर पेले बेटिंग करे तो आप कुसल मेंडिस को भी ले सकती ठीक है समझ गए हो गया होगा आपका डाउट के लिए अगर कुसल मेंडिस ओपनिंग करता है तो पेले बेटिंग में इंपोर्टेंट हो जाएगा अब बोलोगे ऐसा क्यों? भाई यो ऐसा इसलिए क्योंकि ये जो मुकाबला है धूप में खेला जाएगा और पेले बेटिंग करने वाली टीम मेंच विन करने वाली है अब बोलोगे भाई धूप से कुसल मेंडिस की ओपनिंग का क्या तालुकात है तो भाई यो वो ये बात है मतलब कि ये तालुकात है कि शुरू में क्या है बोल स्विंग नहीं होती है धूप में मेच स्टाट होता है तो बोलर्स को स्विंग नहीं मिलती है तो पहले बेटिंग करने वाले जो दो ओपनर होते हैं वो लंबा जाते हैं तो अगर कुसल मेंडिस का ओपनिंग करा या तो तो फिर पर चल रहा है कुसल मेंडिस शतक मार रहे हैं है और आप बोलों कि वह आपने मोला था कि फ़र्ष्ट persuigation अगर छिरलंका करती है तो ही लेना मेंधिस को फ़र्ष्ट बेटिंगुमें अंड़ दिया था प्रयकर समझ गए तो अगर कुसल मेंडिस वन डाउन बेटिंग कर रहा है तो सीधे-सीधे जो टीम बोलिंग कर रही है उसका विकेट कीपर ले लेना है है ना? समझ के होंगे डाउट आपका क्लियर हो गया होगा तो अभी मुझे नहीं पता है कौन सी टीम पेले बोलिंग कर रही है इंडिया बोलिंग कर रही है कि शिरिलंका बोलिंग कर रही है तो अभी के लिए मैं किसी को भी ले सकता हूँ अभी के लिए मैं मान के चलो राहूल को रख लेता हूँ मुझे नहीं मालू मैं कौन सी टीम अभी बोलिंग कर रही है, कप पता चलेगा टोस के बाद, तो टोस कब होगा मेज के आधे गंटे पे ले लाइब रेता हूँ, उस टाइम पे मैं आपको एक फाइनल टीम अपनी बना के दे दूँगा तो अभी के लिए मैं राहूल को लेके चल रहा हूँ बागी हाँ, अगर कुसल मेंडिस अगर ओपनिंग करता है तो दो विगेट कीपर भी आप ले सकते हो बोलोगे के से, शिरलंक अगर पेले बेटिंग करती है और कुसल मेंडिस अगर ओपनिंग करता है तो उस कंडिशन में आप दोनों विकिट कीपर ले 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 ना राहूल को भी और मेंडिस को भी समझ गए चलो अभी के लिए यहां से राहूल को में ले के चल रहा हूँ बाई की नीचे से जो तीन पिलियर है हो सकता है कि इस मेच में कुसल परेरा को मोका मिल जाए तो भाई देखो अगर कुछ चेंजे सोंगे तो वो मैं आपको लाइब आके बता देता हूँ मेच के देड़ घंटे पेले लाइब भी आता हूँ तो एक बज़े में लाइब भी आ जाओंगा मेच के देड़ घंटे पेले ठीक है तो विकिट कीपर में अधी के लिए राहूल को रख लिया बागी आपको दोनों का किलियर समझा दिया मैंने करना क्या है अब चलते हैं में बेटिंग सेक्षिन में बल्ले बाजो की बात करते हैं भाईयो रोही शर्मा की वज़ो से मेरी ग्रेड लिग मिस होई लेकिन मेरे बंदों ने एक चेंज कर लिया था वो ही तो बोलता हूँ कि भाई मेरी टीम में बस आप एका चेंज करोगे करणों विन करोगे ज्यादा चेंज नहीं करने की ज़रूत होती है बस आपको प्रेडिक्शन देखना है और एका चेंज करना है ठीक चलो बात करते हैं सबसे पहले रोही शर्मा की तो भाईयो देखो रोही शर्मा आज की मेच में पहले बेटिंग करते हुए वेरे इंपोर्टेंट प्लियर रहने वाला है जबकि चेंज करते हुए आज की मेच में वेरी रिस्की रहने वाला है पिछले मेच में भी आउट हो गया था इंपार ने आउट भी दे दिया था रिवीव लेके बज़ गया था इसलिए मुझे बहुत अखरा था क्योंकि आपका भाई भी ग्रेंड लिंग जीत चुका था बस रोई शर्मा की वज़े से मेरी ग्रेंड लिंग मिस होई थी अगर वो आउट हो जा था तो आपका भाई भी सारे ग्रेंड लिंग में फर्स्ट पर रहता था ठीक है जन्दो कोई बात इस मेच में जीत लेंगे देखो भाई भाई रोई शर्मा का मैं आपको किलियर बता देता हूँ आज के मेच में अगर इंडिया पेले बेटिंग करेगी तो रोई शर्मा आपको रन मारता हूँ दिखाई देगा चेस करते हुए मुझे नहीं लगता कि आज की मेच में ओई शर्मा कुछ कर पाएगा ठीक है बहले पिछले मेच में किया आउट हो गया था भाई जीवन दान मिल गया था चल बात करते है विराइट कोली की तो विराइट कोली भाईओ आज चेस करते हुए वेरि इंपोर्टेंट रहेगा अगर विराइट कोली रंड बनाएगा तो चेस करते हुए नितो नहीं बनाएगा पेले बेटिंग में विराइट कोली को मत लेना ठीक है चाओ तो चेस करते विए छोड़ थोड़ा सा यार इसा ही है यह फ्लोप जाता होता है दुनिया आजाता है महलबानी फ्लोप होने के लिए तो भाई हो जाते हैं फ्लोप बाकि यार थोड़ा फुसकी बंब भी है ऐसा ही है यह मुझे थोड़ा सा पसंद नहीं विराइट कोली क्योंकि देखो आप फाइनल में पाचास बोलो पाचास रन की एनिंग खिल रहा था वो तो एक आथ दो छक्के मार दिये थे नि तो गया था इंडिया गया था विराइट कोली के उपर पूरी बात आ जाती थी तो वाले तो को विराइट कोली आज के मैस में चेस करते भी चल सकता है लेकिन पेले बेटिंग करते भी रिस्की रहेगा चाहो तो चेस करते भी छोड़ क्यों कि उसकी जगा पे आप दूसरे बिलियर ले सकते हो वो कौन से हो सकते है वो आगे समझो शुबमन गिल की बात करेंगे 45% सेलेक्शन है अगर इंडिया पेले बेटिंग करता है तो शुबमन गिल का भी बल्ला बोल सकता है क्योंकि वही वाली बात है शुरू में फास कि इनवाजों को मुमेंट मिलेगा नहीं तो दस ओवर तक के जो ओपनर रहेंगे ठीक है वो आच्छे खासे रन बना देंगे तो शुबमन गिल का भी बल्ला बोल सकता है आज के मेच में जब इंडिया पेले बेटिंग करता है जबकि चेस करते हुए फिर से इस मेच में फ बात करेंगे शिरे सायर की तो शिरे सायर भाईयो 16% सेलेक्शन है अगर इंडिया की पेले बेटिंग है तो इस 16% सेलेक्शन वाले पिलियर को आप चाहो तो विराइट कोली की जगा पे रख लेना ठीक है तो शिरे सायर आज इंडिया अगर पेले बेटिंग करता है तो तो, पहले बेटिंग करते होगे, ट्राय भी कर सकते हो, ग्रीन लिंग में आपके काम आ सकता है, रिस्की पुसंट वाला प्रेयर, अगर श्रीललंकर की पेले बेटिंग चो, बात करेंगे दूबय की, सिर ना सनलच में जब इंडिया पहले बोलिंग करें तो, मुंमा सिराज φ्लोप होगा जिसकी वज़ासे अर्षेदिप सिंग और शिवम दुबे ये दो फास्ट केंवाज इंडिया की तरफ से विकेट निकालेंगे फर्स्ट बोलिंग में अगर इंडिया की है तो इंडिया अगर फर्स्ट बोलिंग वीडियो में देखना 8% था और मेच इस्टाइड भी हुआ था नो तो 10% था अब आज के मेच में देखो तो 38% है अभी भी कमी लोग ले रहे हैं अभी भी लोगों को समझ में नहीं आ रही है चलो मैं आपको समझा देता हूँ असल अंका आज के मेच में क्यों चलेगा मैंने चेस करते हुए आज की मेच में रन बनाने वाला है रन क्यों नहीं बना है क्योंकि शिरिलंका पहले बेटिंग कर रहा था इसलिए रन नहीं बना है आज की मेच में अगर शिरिलंका पहले बोलिंग करेगा तो रन भी बना के देगा साथ में विकेट भी निकाल के देगा मत अगर आज की मेंच में खेलता है तो शिरिलंका पेले बेटिंग करता है तो ये 5% सेलेक्शन वाला प्लियर आपको कम से कम नितो 50 रन मार के दे सकता है तो शिरिलंका की अगर पेले बेटिंग है तो अभिश्का फर्नेंडो आज के विच में गजब की निग खेल सकता है समझते जाना ठीक है तो अभी किसको लेना है देखो भाई अभी मैं किसी को नहीं ले रहा हूँ क्योंकि मुझे पता ही नहीं कौन टोस जीता है टोस जब हो जाएगा तो मैं आपको देखो जैसे इंडिया पेले बेटिंग कर रहा है अभी मैं आपको एना तीन टीमें बना के बताता हूँ ठीक है एक इंडिया पेले बेटिंग करता है तो कैसे बनाना है शिरलंका पेले बेटिंग करता है तो कैसे बनाना है बाकी एक small league की टीम अभी मैं आपको बना के बता रहा हूँ जो आपको दोनों कंडिशन में जिता के दे देगी आज का मेच तो अभी के लिए मैं यहां से असलंका को लेके चल रहा हूँ और विगिट कीपर में मैं इंडीस यहां भी राउल को रखूंगा वो डिसाइड करेगा टोस तो अभी यहां से बस असलंका को मैंने रखा है और शिवम दुबे को भी अभी मैंने नहीं रखा है क्योंकि इसका भी डिसाइड नहीं है क्योंकि फर्स्ट बोलिंग अगर इंडिया की रहेगी तो ही यह चलेगा नहीं तो नहीं चलेगा ठीक है चलो अब चलते हैं ओल्राउंडर्स में ओल्राउंडर्स में हैं भाईयो खजाना और आज के मेच में CVC निकलने वाले हैं भाईयो ओल्राउंडर्स सेक्शन में कौन से दो CVC निकलने वाले हैं चलो आगे बात करते हैं ओल गांडर्स की सबसे पहले बात करेंगे वनिंडू हसरंगा की तो भाईयो किलियर बोला था आज के मेच में धमागा करने वाला है लाश्ट मेच में बोला था और धमागा किया कप्तान बना के दिया था 124 पोइंट अज के मेच में क्या करने वाला है देखो भाईयो हसरंगा ऐसा पिलियर है एक कोई कोपी अगर आप हो तो नोट डाउन करके रख लो बता देता हूं वह बात वो बात क्या है आगे वह बात यह है कि हसरंगा आपको जब भी दिखे कहीं भी दिखे किसी भी मेच में दिखे खेलता हुआ, प्लेंग लेन में, ले लेना है, आग बन करके। अब बोलू केशा क्यों, चेंपियन पिलियर है भाईयो, विकिट टेकर पोलर है। बल्लेबाजी जबर्दस्ट करता है खतरनाक मतलब क्या ही बोलू जबर्दस्ट पिलियर है एकदम धासू एकदम जबर्दस्ट तो हसरंगा भाईयो हसरंगा के काम का गे राउंड है कोलंबो स्पिनर्स का विकिट है हसरंगा सबसे जबरदस स्पिनर है राइट आर्म लेग स्पिनर है लेटी राइटी दोनों को उड़ा देता है भाई इसकी बात ही निदा लीए यह बंदा ही कमाल का है हसरंगा लेना बनता है कप्तान बनाओ भाई बोहती जबरदस तोल्राउंडर प्लियर है विकेट कनफा म मेरी तरफ से guarantee विकेट निकाल के देने वाला है अब बोलो कि कितने तो भाई देखो इस मेज में साले 300-400 पोइंट भी ले सकता है क्योंकि बेटिंग से 100 रन भी बना सकता है और बोलिंग से 5 विकेट भी निकाल सकता है तो भाई देखो ये ऐसा बंदा है जो इसके लिए 300-400 लेना कोई बड़ी बात नहीं ओडिया इमेज में ये टीटोंटी में इतने दो-दो-सो डाई-डाई-सो पोइंट ले लेता है तो असरंगा आग बन करके पूरी 20 टीम में ले लेना बात करेंगे अक्षर पडिल की तो भाईयो देखो ये भी येसा बंदा है कि इस पे आप आठ बन करके ट्रेश्ट कर सकते हैं अब बोलोगे क्यों कि विकिट हमेशा निकालता है आई-पिल की बात करो या फिर वर्ल्ड कफ की बात करो चाई फिर कोई सी सीरीच की बात करो अक्षर पड़े लेसा ओल राउंडर प्लियर है जो हमेशा ही मतलब ड्रिम टीम में आता ह और अच्छे खासे पॉइंटों के साथ में आता है बेटिंग भी जबर्दस्त करता है बोलिंग भी जबर्दस्त करता है लेपटार में स्पिनर है प्लस इस पिच पे स्पिनर्स को हिल्प है और सबसे खास बात ये है कि शिरी लंका की टीम में राइट हिंडर्स हैं कितने ह अविश्का फेननेंडो, अतुम निसंका, कुसल मेंडिस, सदीरा समा विक्रमा, बनिंडू हसरंगा भाई सारे के सारे तो राइट हिंडर्स पिलियर्स है, बस असलंका को हटा दोगे तो पूरी टीम ही राइट हिंडर्स किये तो अक्षर पडिल के विक्ट कंफर्म है, पिलस बेटिंग भी जबरदस करता है, पिलस मुकाबला धूप का है, तो यहां से अक्षर पडिल को भी लेना बनता है, कप्तान बनाने लाइक पिलियर रहेगा भाईू, ठीक है? चलो, अक्षर पडिल का भी मैंने आपको बता दिय कि इसको भी आपको आग बन करके पूरी टीमों में रख लेना है, बात करेंगे वोशिंग्टन सुन्दर, तो भाई हो वोशिंग्टन सुन्दर भी एक जबरदस्ट स्पिनर, खासका लेफ्ट हिंडर्स को जल्दी आउट कर देता है, पर क्या इस पिछ पे स्पिनर्स को ज सकता है, पहले वेटिंग करते हुए, तो मतलब अगर इंडिया पहले वेटिंग करता है, और फिर से चोते नंबर पे आ रहा है, मतलब कि टोप उडर में खेल रहा है, तो कप्तान मनाने लाइक रहेगा, ठीक है, तो वोशिंग्टन सुन्दर को भी लेना बनता ही है, प्लस पाइदे को खेलता है, तो स्पीनर का मेच रहेगा, और ये बन्दा कमिंडू मेंडिस, ये दोनों हाज से स्पीन फेकता है, मुझे मेरे हिसाब से यसा लगता है, कि इस मेच में सधीरा समा विकरमा की जगा पे कमिंडू मेंडिस को खिलाना चाहिए, शिरलंका ये चेंज क कर सकता है, सधीरा समा विकरमा को बिठा के कमिंडू मेंडिस को खिला सकता है, ठीके, और ये बन्दा दोनों हाज से बोलिंग करता है, चाहे लेप्टी हो, चाहे इसके सामने राइटी हो, ये दोनों के विकेट निकालता है, तो कमिंडू मेंडिस, इस मेच का ट्रम पिलिय से इंपोर्टेंट हो जाता है और अगर वो ओल राउंडर है तो वो वेटिंग से रन भी बना के जाता है तो कम इंडू मेंडिस थोड़ा सद्यान रखना दो परसेंट वाला फिलियर आपको सो परसेंट काम करके दे सकता है चलो बात करेंगे रियान पराक की तो भाई यह इसका सेलेक्शन भी दो परसेंट है और शुमन गिल आगया था बोलिंग करने तो स्पिनर की कम ही खल रहे थी इंडिया को ठीक है तो हो सकता इस मेंच में रियान पराक को मोका मिल जाए अब बो तो एक इंपोर्टेंट पिलियर रह सकता है क्योंकि यह भी एक स्पीनर है और बेटिंग अच्छी करता है आई पिल में भी जबर्दस परफोर्मेंस थी पिलस अभी इंडिया शिरलंका की सीरी जो ही ती उनके सारे मेचों में ड्रिम टीम में आया था थोड़ा सा ध्यान रग और करने वाला क्या है आज के मेचों भाईयो अगर शिरलंका पेले बोलिंग करती है तो वेरी इंपोर्टेंट रह सकता है क्योंकि यह देट ओवर्स में बोलिंग करता है मतलब कि आखरी में बोलिंग करता है तो अगर शिरलंका फर्स्ट बोलिंग करता है तो फिर से देट वर्स, विकेट लेके जा सकता है, प्लस यह वेटिंग भी कर लेता है तो हो सकता है, चेस करते हुए, रनभी मार के दे दे तो यह 1% वाला पिलियर अगर आज के मिचमे फिलेंग लेओन में आ गया आ सकता है किसकी जगा पे लिया नागे की जगा पे इसको सीधा सीधा मोका दिया जा सकता है तो लिया नागे की जगा पे सीधा करोना रतने आ सकता है और आज के मिच में चा सकता है कब जब शिरिलंका पेले बोलिंग करता है तब चलो बात करेंगे जनित लिया नागे की 8% सेलेक्षन है तोड़ा सर इसकी रहेगा मैं बोलूँँआ आप चाहो तो इसको ड्रोब कर सकते हैं लेकिन अगर शिर्लंका पहले बोलिंग करता है तो हो सकता भाई आज के मेश में बोलिंग करें क्योंकि लास्ट मेश में शिर्लंका सेकेंड बोलिंग कर रहा था इस वज़ा से ये चला नहीं लेकिन अगर आज शिर्लंका फर्ष्ट बोलिंग करता है तो हो सकता है आज ये आपको बोलिंग से पॉइंट देके चला जाए ठीक है प्लस फिर चेस करते हुए आके रन भी मारता है तो लिया नागे के उपर भी मैंने आपको बता दिये कि इसका क्या कर सकते हो अभी मैंने यहां से लिए हैं भाईयो तीन ओल राउंडर मुझे लगता है आज की इमेच में कामिन डूम इंडिस खेलेगा सदीरा समा विक्रमा की जगा पे तो मैं अभी इसको टीम में लेके चल रहा हूँ ठीक है भाईयो अब चलते हैं बोलिंग सेक्शन में बोलिंग सेक्शन में आ गए भाईयो बात करेंगे बोलर्स की तो सबसे उपर कुल्दी प्यादा हो भाईयो पेटीस पॉइंट दिला है लेकिन मेरी टीम में था भाई सबकी टीम में था अब आज के मेच में क्या करने वाला है भाईयो आज के मेच में पेटीस पॉइंट तो नहीं है कम से कम एक सो पेटीस पॉइंट ले सकता है अब बोलो कि भाई यार क्या बात कर रहे हो कफ्तान बनाए गया है आज के मेंच में मुझे यह सा लग रहा है ना कि कुल्दीप यादा हो जो है कमाल करने वाला है कुल्दीप कूल का दीप कुल्दीप कुल्दीप यादा हो भाई हो आज के मेंच में कमाल कर सकता है क्यों क्य दौनों ही बल्लेवाजों का ओट करता है चाहे राइटी हो, चाहे इसके सामने लेटी हो लेलो जार आग बन करके रखलो इसको ये दोनों कंडिशन में विगेट लेने वाला है पिछ इस्पिनर्स की है कुल्दी प्यादाव एक बड़िया इस्पिनर है विगिट हमेशा निकालता है और आज के मेच में भी मुझे लग रहा है कि भाईयो कुल्दी ब्यादाओ कन्फर्म विगिट निकालेगा मैं तो लेने वाला हूँ फिर से लेने वाला हूँ पिछले मेच में ड्रिं टीम में नहीं आया है इस वज़ा से सारी टीमों में आज के मेच में लेने वाला हूँ ठीक है बात करेंगे महिश तिकषडा की क्यों नहीं खेलाया भाह तिकषडा को खेलाना चाहिए था आज के मैश भाईयो तिकषडा खेल सकता है और खेलता है तो सेलेक्शन बहुत कम है देखो आप 10% ग्रेंड लिग में काम आएगा कोई इसको लेगा ही नहीं आप ले ले ना मेने आपको बता दिया ठीक है क्यों ले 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 ना क्योंकि कोई इसको ले गा ही नहीं अब बोलो कि ये क्या रिजन है ये रिजन नहीं भाई ये एक अर्षदीब सिंग के बारे में केसी लगी थी वो बात एक कमेंट करके बता ना अर्षदीब सिंग के बारे में क्या बोला था मैंने ये बोला था कि भाई ये बंदा आपको रखना ही है ये हमेशा विकिट निकालता ही है चाये कोई भी टीम बोलिंग करे बेटिंग करे ये ए या लोजिक है भाई वीडियो आप मेरी देखोगे न तो आपको सारे लोजिक समझ में आते जाएंगे आप एक एक्सपर्ट बन जाओगे मेरी तरह ठीक है तो अर्शिदीप सिंग भाईव आज सेलेक्शन थोड़ा बढ़ गया है तो हो सकता आज फ्लोब हो जाए लेकिन ये ये बंदा जो है कमाल का है और फर्स्ट बोलिंग सेकेंड बोलिंग दोनों ही कंडिशन में विकेट निकालता है प्लस लेफ्ट आर्फ फर्स्ट गेंबाज है शिरलंका में राइट हिंडर सें तो इसका इंगल जबर्दस्ट बनेगा और उड़ा देता है डंडे उड़ा जेता ये विकिट टेकर ए प्लस इंडिया का में गेंड बाज़े अर्शिदिप सिंग पर आप भरुसा कर सकते हो दोनों ही कंडिशन में इसको अपनी टीम में ले सकते हो अभी नहीं ले रहा हूं क्यों बात करेंगे मुहमाद सिराज की तो मुहमाद सिराज 28% सेलेक्शन है और अगर इंडिया पेले बेटिंग करता है तो बाई मैं लिखे तो नहीं दूँगा क्योंकि देखो मुहमाद सिराज दोका बहुत ज़्यादा देता है लेकिन फिर भी ये बोलूँगा कि सेकेंड बोलिंग में आज की मेंच में कमाल कर सकता है तो मुहमाद सिराज पूर लूँगा आपको क्लियर बता रहा हूँ ठीक है खली लेमद अगर खेलता है तो सेकेंड बोलिंग का ये भी एक जबर्दस गेन बाज है जबकि फर्स्ट बोलिंग में इसको नाहील हो तो बढ़िया रहता है ठीक है बात करेंगे अखिला धननजे की तो भाई यो आलम था ये विगिड भी निकालेगा और विगिड भी इसको मिल सकते थे पर केच ड्रोप कर दिया था सलंका ने कोई बात नहीं आज के मेश में फिर से इंपोर्टेंट रेने वाला है लेने वालम ठीक है बाई ये दोनों ही कंडिशन में अकिला धननजीय को आपको रखना पड़ेगा क्यूंब उसके बाद में लेटी आएगा अक्षर पटेल फिर कोन और्शिदीप सिंघ फिर कोन कुल्दि पिया दो अब जो असलंका आखरी में जो विकिट ले गया था क्युंग ले गया था क्योंकि सब के सब लेफ्टेंडर्स आ रहे थे तो लेफ्टेंडर्स को आउट करना ओप ब्रेक गेंबाज के लिए बहुत आसन रहा जिस वज़ा से असलंका विकेट ले गया और यही वज़ा थी कि मैंने असलंका को अपनी पूरी टीमों में लेके रखा जबकि मुझे मुझे मालम था कि और बनाएगा मुझे यह पता था फिर भी मैंने उसको आपको लेके दिया और किलियर बोला कि यह बोलिंग से विकेट लेके जाएगा तो एक यही रिजन था असलंका को लेने का कि इंडिया में जो है लेफ्टेंडर्स नीचे है बहुत ज़्यादा है तो अकिला धननजिया ल इस तरह से असलंकाने लिये थे ठीके और इसने भी वशिंग्टन सुन्दर को आउट किया था लेक्टी था वो है ना तो लेफ्ट हिंडर्स के विकेट लिए ले सकता है पर पिच पे स्पिनर्स को ज्यादा ही है तो राइट हिंडर्स के भी इसके विकेट खाते में आसकते है ठीक है फर्षित राणा का इस मेच में खेलना है मुश्किल लेकिन अगर डेबियू करवाने का मोकाद मिल जा है इसको तो हो सकता इंडिया जिसका डेबियू करवा जे तो इसका करना क्या है वो मैं आपको लाइब में बताऊंगा थोड़ा बुत लाइब के लिए भी बच दिप सिंग और शिरिल लंका में अशिता फर्नेंडो वैसे लेके तो गया था ये दो विकेट क्योंकि रोहिष शर्मा का भी इसने विकेट ले लिया था बस अब यार पता नहीं कौन सी टेकनोलोजी थी उनकी जो विकेट मिसिंग दिखा दी उन्हें नहीं तो रोहिष शर परसेंट सिलेक्षन है ये दोनुई कंडिशन में विकेट निकाल सकता है खासकर सेकन्ड बोलिंग में ज्यादा यी विकेट निकाल सकता है बात करेंगे दुनीत विलालगे की क्यों भाई कल तो जो लास्ट विडियो मेरी देखना आप पांच परसेंड भी नहीं था चार सेलेक्षन था और अब देखो तो चोहतर परसेंट सेलेक्षन है और भाईयो इंडिया वाज शिरी लंका की कहानी लास्ट वीडियो में आप देखना मैंने अपनी विदिंग दिखाई थी कब की एशिया कब की जब कोलंबो में ईंडिया वाज शिरलंका का अस्ते1 साल पे ले उस में इच में एबंदा दो करोड़ जीता था capturing संतावन लाक्षर जीता था वहित में बताया था इंडिया वाज शिरलंका वापस आ गया है कोलंबो में में मेश' वापस पिर से. इसे और के बाइने सब colors जिता दी में कोली, रोहीत, गिल, आयर, राहुल, पाँच जो वल्लेवाज है टोप के, पाँचों के पाँचो जो है राइट हिंडर प्लियर है, तो राइट हिंडर स्प्लियर को आउट करना, लेप्टार्मिस्पिनर के लिए थोड़ा ज्यादा ही आप आपको ऐलाउंड करके लेके चलना है भाईयोग है आपको आख बंद करो C करेंगे अपना बात करेंगें एम शिराज की भाईयोग शिल लंका के पास में भी मोहुमत शिराज है इंडिया के पास में मुहमद सिराज है तो शिरलंका के पास में मुहमद सिराज है अब बोलो कि मुहमद सिराज क्या कर सकता है यार पिछले मैच में तो बोलिंग ही नहीं मिली पूरी भाई यो फास्ट केंबाज है ये शुरू में और देटोवर्स में बोलिंग करेगा देख के थोड़े चांसे का में इस मेच में खेलने के क्योंकि हो सकता है कि पी मदूशन इस मेच में खेलता हुआ आपको दिखाई दे तो एम शिराज हो सकता है कि आज के मेच में ना खेले क्योंकि लाश्ट मेच में बोलिंग थोड़ी सी गंदी की थी इस वज़ा से हो सकता है कि आज के मेच में इसको बिठा दिया जाए चलो बात करेंगे ही मलिंगा की मुश्की ले भाईयो खेलना अगर कहीं खेलता है तो लाइब में आऊँगा मेच के देड़ गंटे पेले मतलब कि एक बज़े आपको लाइब मिल जाऊँगा यहीं पर ही है ना तो बता दूँगा ही मलिंगा का पी मदुशन पी मदुशन का भी अभी पका नहीं है यह भी लाइब के लिए छोड़ देता हूँ देड़ बज़े ओ सोरी के पीच पे हसरंगा से भी ज्यादा अच्छे रिकोट है इसके ठीक है तो जेफरी वांडर से यह भी ओल्राउंडर है बोलिंग सेक्षन में मिलेगा आपको एक ओल्राउंडर प्लियर ठीक है अगर खेलता है तो प्लस स्पिनर और पिछे स्पिनर्स के तो वाईओ यह जो दोब रीडयर हैं सोरी एक पिर अमगा में यह से भी उसका नाम है राफूल यह जो आयट की अच्छल के बन्क करके रखो और इनको अपनी टीबहों में कीआ है है बस इनके साथ में आपको तीन फिलियर लेना है बस आप तीन फिलियर ढूंड़ लो क्योंकि यह जो पिलियर है यह आपको ड्रिम टीम में दिखाई देने वाले हैं बोलो के भाई एक करोड तो जितना आप बहुत आसान है या बाई मेरी वीडियर देखोगे न तो आपको आसान लगने लगेगा इसे आपको बहुत मुश्किल लगता हो अरे आज इतने लोगों में कैसे जीतूँगा मैं वीडियो देखके आपका भाई बेठा है ना आता है आपको बताने के लिए तो इतने पिलियर आपको रखना है अपने टीम में बाखी जो तीन पिलियर रहेंगे वो डिसाइड करेगा टोस अब जैसे कि मान के चलो इंडिया की टीम पेले बोलिंग कर रही है तो राहूल को ले लो श्री लंका पेले बोलिंग कर रही है और कु इंडिया पेले बोलिंग कर रही है तो श्री लंका की तरफ से एक ओपनर चल सकता है तो वो हो सकता है कि अविश्का फर्नेंडो हो या फिर देखो इंडिया बोलिंग कर रही है तो आप शिवम दूबे को भी रख सकते हो क्योंकि फर्स्ट बोलिंग में विकेट निकालेगा और आप चाहो तो देखो एक जो जिस के उपर आप भरोसा जाता सकते हो वो है अर्शिदीफ सिंग चाहो तो आप अर्शिदीफ सिंग को रख सकते हो या फिर देखो इस में पता चलता है तिक्छणा को खिला रहे हैं तो आप ये काम भी कर सकते हो ठीके भाईयो तो ऐसा कर ल करेंगे इस टीम में CVC की लेकिन अगर आप ँठ को देखो इंडिया बोलिंग कर रहा है और तिक्षणा नहीं खेल रहा है तो आप चाहू तो इस टीम में निसंका को ले सकते हैGLEN को पहले बेटिंग करते हो आज सब कुछ मैं समझा रहा हूं समस्ते जाओ पूरे वाई फिक्स फिलियर दे के चला जाता है आपका वाई तो अभी के लिए मैं देखो अर्चिजिप सिंग को रख रहा हूं इस टीम को डन कर रहा हूं इस टीम को इंडिया की पहले बोलिंग है लेकिन उस कंडिशन में ठीक है पता चल रहा है इंडिया बोलिंग नहीं कर रहा है इंडिया पहले बेटिंग कर रहा है तो फिर आप क्या करोगे यहां से मेंडिस को लोगे और इंडिया बेटिंग कर रहा है तो आप क्या करोगे यहां से रोहित या गिल में से एक को मैं चलो गिल के साथ में जाना चाओं करना है तीन फिलर आपको चेंच करना है बस बाखी आट नो फिलिएर तो भीन आपको फिक्स दे दियें ठीक है बाईओ चलो अभी इस टीम में सी वी सी फिक्स कर देता हूं अभी कि लिए हसरंगा और अक्षर पडिल को कर देता हूं बाकि दुनित विलाल के भी बहुत बढ़िया CBC रहेगा आज के मेंच में पर असरंग का थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता मुझे और यह क्या लेगी स्पिनरे यह दोनों को यह आउट कर देता है बाकी बेटिंग ज़्यादा अच्छी करता है और अक्षर पडिल तो यार बरोसिमन और शिल लंका में राइट हिंडर्स इस वज़ा से ठीक है भाई यो तो यह कॉंबिनेशन आप इसमोल लिखा बना के चल सकते हो मैंने क्या बोला था पिछले मेंच में कि भाई इसमोल लिख में चाहे जितना पैसा लगा सकते हो इसमेच में टीम देखी मेरी केसी थी जितना मर्जी उतना पैसा आप लगा सकते थे वीडियो में आपको क्लियर बोला था ठीक है बुलो कि भाई टेलिग्राम पे क्यो नहीं बोला भाई सारी बात है भाई में तो आपके सामने यहां पे बेटा हूँ ना बता रहो न यहां पे अब टेलिग्राम पे आपको लगता है कि मैं चलाता हूँ इतना टाइम है मेरे बास तो यहां पे जो बताता हूँ उसको ध्यान में लखा करो ठीक है तो इसमेच में आप दबाके पैसा लगा सकते हो कमा सकते हैं, पिछले मेच में आपने अगर मोका गवा दिया है, तो इस मेच में मत गवाना, कमाना, ठीके, चलो, एक कोंबिनेशन बन गया ये, अब मैं आपको भाई देखो, दो ग्रेंड लिक के कोंबिनेशन बना के बताता हूं, एक इंडिया पहले बेटिंग करता है, उस ठीक है, और फिर आप जाओ, अक्षर बडिल को उठा लो, वशिंग्टन सुंदर को उठा लो, और यहां से कुल्दीप को उठा लो, सिराज को उठा लो, और सिदीप को उठा लो, इतने पिलियर आप उठा लो, इंडिया अगर पिले बेटिंग करता है, तो इतने पिलियर पि इंडिया के ले सकते हो अगर इंडिया फरे बेटिंग करता है अब इंडिया बेटिंग कर रहा है तो आपको क्या है कि यहां से विलालके को लेना जरूर रिये क्योंकि देगा विट तो गिरेगा नहीं तो जबons ब साथcho hairs के बाद आएगा विलाल लेने की जगाई नहीं है लेकिन आपको असलंका को भी लेना जरूरी है अब बोलो कि असलंका को किस की जगापे लें भाई हम तो भाई असलंका को आप सीधे-सीधे मालूम है क्या कर सकते हो एक इंडिया का फास्ट गेंबाज हटा कि वैसे अर्शेदीप सिंग को हटाना तो आप यहां से लो में इंडिस को जब वन डाउन खेलता है यह चीज ध्यान रखना कि अगर वन डाउन खेल रहा है में इंडिस तो चेस करते हो चलेगा तब ही लेना नहीं तो फिर आप राहूल को रख लेना अगर नहीं खेलता है तो यह कॉंबिनेशन बन जाता है इंडिय अगर पेले बेटिंग करता है उस condition में आप बात करें इसमें CVC की तो वाई देखो इंडिया पेले बेटिंग कर रहा है तो आप सीधे सीधे पता है कप्तान किसको बनाओ बता हूं चलो बता देता हूं इंडिया अगर वेटिंग करता है ना तो आप वोचिंग्टन सुम्दर को कफ्तान बना सकते हो नहीं तो अक्षर और यह ही हसरंगा बनाने के लिए बोलोगे इन दोनों ही क्यों बना रहे हूं कि तो शिलंका में राइटी जाता है इस वज़ा स अक्षर पटेल विकेट निकाल लेगा बागी हसरंगा तो चेंपियन है यान वो बेटिंग और बोलिंग दोनों से विकेट निकाली लेता है एक बिलालगे भी बहुत बढ़िया है चाहो तो आप बिलालगे को भी बना सकते हो ठीक है यह भी जबरदस्त है ठीक है पर आभी मैं क्या करूँगा इस टीम में मैं इंडिया के दो ओकणर हटा के पता है क्या करूँगा अगर इस्पिनर और खेलेंगे तो मैं उन इस्पिनरों को ले लूँगा नहीं तो मैं क्या करूँगा सीधा सीधा अब जैसे इंडिया सेकंड बोलिंग में अर्षिदिफ सिंग विकेट निकाल तो ले गई लेगा ठीक है अर्षिदिफ को ले लूँगा और एकाद गेन बाद बढ़ा लूँगा या फिर एकाद और इस्पिनर खेलेगा तो उसी स्पिनर को ले लूँगा जैसे कि मान के जो तो दिख्षणा भिख्षणा खेल रहा है उसको ले लिया मैंने तो यह कॉंबिनेशन भी बन सकता है चाओ तो इस टीम में आप किसको ले सकते हूँ यार एक पिलियर भाई दोको शुमन गिल पिछले में बोलिंग करने आ गया था पता चल रहा आज बेटिंग से रन भी मार गया और बोलिंग से विकेड भी ले गया तो यह काम भी आप कर सकते हो बाई हो यह ना यह कॉंबिनेशन रहेगा इंडिया की पेले बेटिंग रहे तो लाइब आओं एक बजे बता दूंगा किते नंबर बेखेलेगा में इंडिस और रखना का वे अभी फिक्स नहीं हो उसका क्यूंकि ओपनिंग भी कर सकता आज चलो अब मैं आपको भाई देखो शिरिलंका पहले बेटिंग करता है तो क्या करना है वह आले टीम भी बना अंदर भरना है अपनी टीम में फिर उसके बाद में आपको यहां से विलाल गे अखिला धननजे पुल्दीप यादव और यहां से अर्षदीप सिंग या फिर अशिता फर्नेंडो ठीक है और इंडिया जो है पहले बोलिंग कर रहा है तो यहां से राहुल यह कॉंबिनिश ठीक है भाईयो बस आप इस टीम में एक हाथ फिलियर और चाओ तो श्री लंका का ले सकते हो लेकिन हटाओगे किसको हटाने लाइक कोई ही नहीं चलो डन होता है यह कॉंबिनेशन बात करेंगे इस टीम में सीविसी की तो देखो भाई श्रिल लंका को फेवर कर रहे हो तो आप चाहो तो श्रिल लंका के दो सीविसी बना सकते हो भाईयो आज की वीडियो भतम करना चाहूंगा बाकी वीडियो लाइक ठोके जाना और मेरी जो डीपी लगाता है वो गरेंड लिक जीत जाता है और जो मेरी वीडियो लाइक ठोकता है वो भी गरेंड लिक जीत जाता तो फिर उसके बाद में कल कमेंट करके आगे बता देना भाई आपकी डीपी में ने लगाई और मैं आर गया ठीक है अगर ऐसा हो जाए तो मेरी डीपी लगाओगे ग्रेंड लिक जीत जाओगे क्योंकि देखो भाई कुछ लख होता है आपका भाई इतना बड़ा लखी आद अगर आपकी नियती खराब है तो भाई आपके बाद ग्रेंड लिक नहीं है जिसकी नियत साफ ग्रेंड लिक उसके पास तो लाइक ठोक देना अपना अपना इस वीडियो पर 50,000 लाइक चाहिए भाई क्योंकि पिछले मेंच में जो बोला सब कुछ भाई हुआ इस मेंच म करना है जहाँ पर कमेंट करते हैं वहाँ पर मेरी कमेंट पिन है सबसे बिले तो मेरी कमेंट को लाइक करना भाई हो कमेंट पर भी आपका एक लाइक चाहिए मेरी तो लाइक ठोके टेलेग्राम चैनल जोइन करना बागी भाई हो आपका भाई क्रिकेटर है और अपने अप क्रिकेट वीडियोस देखना पसंद करते हो तो आपका भाई भी खेलता है और आपका भाई एसा ओल राउंडर प्लियर है अगर मैं इंडिया में होता ना तो आपको आग बन करके बस कप्तान बनाने की देर थी हर मैच में आप ग्रिंडिक जीतते हैं आपका भाई एसा प्लियर है ठीक है तो आओ इस्टागराम पे फॉलो करो इस्टाग्राम पे टेलिग्राम जोइन करो इस्टाग्राम पे मेरा ब्रोटकास्ट चेनल है हाँ वाँ पे भी टीम देता हूँ सो मेश ठाकर सर्च करो आप इस्टाग्राम पे वेरिफाइड मेरा ब्लू टिक वाला अकाउंट है ठीके भाईयो यार वीडियो हो रही है लंबी अब मिलेंगे कब नेश्ट वीडियो में नहीं मेच के देल घंटे पेले लाइब में ठीके भाईयो तो अब यार हो गया है आपका काम क्या है टेलिग्राम जोइन करना वीडियो लाइक ठोकना डीपी लगाना इस्टागराम पे लाइब आपके सामने आपके कोश्चनों का आंसर देते हुए और अपना प्रेडिक्शन रिबीट करते हुए साथ मैं सारी अपडेट्स लेके आऊँगा और मोसम वगेर अगर कुछ खराब वगराब होता है तो उसके वारे में बता दूँगा पानी वानी गिरेगा तो फिर कोई स्पिनर थोड़े से रिस्की हो जाएंगे हाँ यसा हो सकता है लेकिन मैं आपको फाइनल बता दूँगा लाइब में चलो अब मिलेंगे लाइब में तब तक के लिए धन्यवाद भाईयों आपका दिन छुब हो डेर सारी आजाब की विनिंग